पहली जंगे अजीम को सौ साल मुकमल कई ममाली के लड़ाई सेंक्रों जिंदिग्या निगल गए प्रांस के दार लुकुमत पैरिस में मरकजी तक्रीप, सतर ममाली के सरबराहान की शिरकत प्रांसी सी सदर मैनोल मैकव की आलमी रहनमाओं से रंजिशे दूर करने के अपील रूसी सदर विलादी मीर प्यूटर मसाफा करने मीकी हमन सब डानल्ड ट्रम्प के पास चाता हुँचे जिन्दा कौमे अपने मुल्क की खातिर जान देने वालों को हमेशा याद रखती है लंदन में भी पहली जंग एजीम में मरने वाले फौजियों की याद बे तक्रीब शाहिख खानदान वजीर आजम चीज़ा में जर्मी कोर्बंचरी मलका अलिजबत ने वाइट हॉल की बेलकोनी से तक्रीब का नजारा किया लीच में पहली जंग एजीम के सौ साल मुकमल होने पर तक्रीब का एतमाम लॉड मेर और मेंबरान पार्लिमेंट की शरकत शदीद बारिश के बावजूद अवाम की यादगारे शोधा पर हाज़ी पाजी दस्तों ने बैंट की दूने बजा कर सलामी पेश की लेक राइच लोटन में पहली जंग एजीम के हवाले से तक्रीब का एतमाम मेरा फ्लोटन काउंसलर नसीम अयूब, काउंसलर चौदरी महमद अयूब और लॉर्ड महमद कुर्बान शरीद मरने वाले फोजेवों खराज अकी दिटेश मिडल्स प्रो की मस्जदिल मदीना में एद मिलाद नभी सलिलाओ अले वसलम की मुनासब से फुर्वकार में फिर नन्य सना खानों ने मुकाबला किया, पाकिस्तान की गरीब अवान के लिए चंदा भी जमा किया गया बेड़ फोर्ड में एक बाल जे के मौके पर चेरिटी जिनर, पाफिस्टानी की मिनिटिन ने डैम फंट के लिए एक लाग तेंटालिस हजार पाउंड जमा कर लिए हौंग कॉंग में रब्यूल अवल के हवाले सित्ता खारीब का एहतमा इदारा मिनहाज अलकुरान की जानिट से जामे मच्चित कॉलोन में सालाना महफिल नाथ खानों ने हदिया अकीदत बहजूर सर्वरे कॉनें पेश किया स्पेन के शेर बार्सलोना में यौम एकबाल के हवाले से सेमिनार का इना का मेमाने खुसूसी मुम्ताजालन निगार आमिर उस्मान आदिल थे वलादत एकबाल की मुनास्पत से केक भी काटा गया पेरिस में पाकिस्तान प्रेस क्लब में यौम एकबाल के हवाले से सक्रीब पाकिस्तानी कम्यूनिटी की बड़ी तादाद शरीक शुरका का शायर मश्रिक को शानदार अलफाज में खराजे पहसी रूस में पाकिस्तानी कम्यूनिटी के जिरे इहत्माम यौम एकबाल की तक्रीब आजर्बाइजान कम्यूनिटी के सदर और मकामी शौरा की शर्कर नाजवान बुरुकारों ने कलाम एकबाल गाकर खूब दाद बसूर की रॉस्टिल में बॉक्सिंग के दिलदादा अफराद के लिए कलब का एकबता नौजवानों को स्ट्रीट प्राइम से हटाना चाहते हैं बॉक्सिंग कलब के मालक बिली इदी कुछ की 92 नीज से गुफत गो और बेलारूस में सजा मुन्फरिद फैशन चो रैम पर जल्वे बिखेरें अनले मॉडल्स ने रंग बरंगे दिलकश मलबुसाद की नुवाईश और मासूम अदाएं शायकीन से खूब दाद बसून की बिसमिल्ला इरह्मान रहीम अस्तलामुलेकूम आप देख रहे हैं 92 नीज यू के मैं हूँ सुमेरा मिर्जा मैं हूँ यासिर रशीब मैं हूँ सना उस्वान मेरा नाम दानिश हुसाइं दुनिया के सबसे बड़े 360 डिग्री वार्चल स्टूडियो में हम आपको खुशामदीत कहते हैं इस बलटन में बहुत से खबरे पाकिस्तान से आप तक पहुँँ जाएंगे और बहुत से खबरे होंगी यू किसे भी और आपके साथ मैं हूँ मदीह मसूद आई आगास पर बात करते हैं पहली जंग ए अजीम के इक्तिताम को सौ साल गुजर गाए खुश्बूगों के शहर पारिस में मुनकिदा मरकजी तकरीब में इस जंग में हलाक होने वाले फाजियों को खराजिया कीदत फेश किया गया है अमरिकार, रूस और जर्वनी के सरवराहान समय सत्तर आलवी रहनुमाओं ने इसमें शिर्कत भी की जंग अजीम अवल के इकताम को सो साल हो चुके इस वाले से फ्रासिसी तारकूमत पैरिस में खुसूसी तकरीब काहत अबाम किया गया जिसमें दौरान जंग हलाक होने वालों को खराजिया किदत पेश किया गया परवकार तकरीब में सत्तर आलमी रहनुमाओं मौजूद थी रूसी सद्व विलादिमी अमरीका के सद्व डॉलर्ड ट्रम्प और जर्मिल चांसल एंज्ला मरकल भी शामिल थी अपने खिताब में फ्रांसी सद्व एमाली मेकरोन ने आलमी रहनुमाओं से अपने दर्वियान मौजूद एक्तिलाफात को खत्म करने की अपील की तबाम मालमी रहनुमाओं ने जंग में हलाक होने वाले वाले फौज़ों की यादगार पर हासरी दी इस मौके पर जंगी त्यारों की जानिब से फजाई करतब का शानदार मुजाहरा भी किया गया तकरीब के दोरान ही रुसी सद्व विलादी मेर फूज़न ने अमरीकी हममनसब डानल्ट टरॉम्प के पास जाकर उन से मुसाफ़ा किया पहली जंगे अजीम मेर लड़ने वालों को खिराच रखीदत पेश करने के लिए तकरीब का एह तमाम किया गया जिसमें लॉट मेर लीड्स, लीड्स सिटी काउंसल, मेंबरान पारलिमेंट काउंसलर और तमाम कम्यूनिटी के नुमाइंदगान ने शर्कत की तकरीब का इनकाद लीड्स टाउन हॉल के बाहर किया गया, तफसिलात आसिफ शेजाद की इस रिपोर्ट में लीड्स में जंग अजीम अवल की सत साला तकरीब का इनकाद किया गया जिसमें लीड्स सिटी कौंसल के लॉड्ड मेर, मिम्बरान पारलिमेंट, कौंसलर्स, तमाम कम्यूनिटी के सरपराहान, रिटाइट फोजियों की तन्जीम सालवेशन आर्मी और हाजिर सर्विस फोजी जवानों ने जबरदस्ट अलफास में खराज अकीदत पेश किया तकरीब में साबिक लॉड्ड मेर, लीड्स, कौंसलर मुहमद अक्पाल, पहली जंग अजीम में बरिसगीर पाकोहिंट से बरतानिया आकर लडने वाले बावा घुलाम हुसैन के साहबजादे, बावा मुहमद सद्दीक और बरतानवी फोज में अपना किरदार अदा करने तारिक महमूद ने 92 नियू से गुफटगू में जंग अजीम के हीरोस को खराज अकीदत पेश किया। मेरे क्वीन मेडल उनकी निशानिया है, आज मैं आज आम उनी ही की वज़ा से इस मुलक में फखर से रह रह रहे हैं, इसमें हमारी नसले आबाद हैं, इसमें में इनसानिया कोग दिये हैं। बलंद होना चाहिए के वर्ड वोर वन में हमारे तकरीबन चार लाख खाली इंडिया, इंडुस्तान से मुसल्मान जो आए थे उन्होंने लड़ाई में जंग लड़ी और तकरीबन असी जार शहीद हुए। और टोटल मुसल्मान दुनिया में तकरीबन ओर मिलियन मुसल्मान थे जिन्होंने पहली जंग आजीम में हिसा लिया और करबानिया दे कर इस मुल्क की आजादी में शामिल हुए। बलके पूरी दुनिया की अजादी में और उसमें सब से सरे फैरिस जो हैं हमारे सपाई थे खुदादाद खान जिनको सब से पहले विक्टोरिया क्रास मिला था 1914 में। I was part of the Queen's HM Forces in the Duke of Wellington's Regiment and I'm proud to be here today to represent my grandad, Chaudhary Baruch Khan, also known as Big George, who served in the Second World War and this Remembrance Day is great, we love Great Britain, we are part of its heritage, I was born and bred here, we will be ready and I can say we will step up to the mark should the need arise, if our country needs us, We are here as national of this country and as patriots and as citizens of Great Britain जबके शुरका का कहना था के मुल्क की खातिर मर मिटने वालों की खिदमात को कभी फरामोश नहीं करेंगे, इस मौका पर फोच के दस्तूने बैंड की धुने बचाकर सलामी पेश की इस मौका पर रिटारिट और हादिर सर्विस फोचियों ने यादगार को सलामी दी और फूलों की चाद्रें चड़ाई गई दो मिन्ट की खामोशी इक्तियार करके जंग अजीम के हीरोज को याद किया गया सौ साल का अरसा गुजरने के बावजूद भी आज भी लोग उन लोगों को याद कर रहे हैं जिनूने मुलक के लिए करबानियां दी हैं इसी जजबा के तहत ही कौमे जिन्दा रह सकती हैं आसफ क्रैशी 92 निउस लीड्स लूटिन में पहली जंग अजीम के हवारे से तक्रीब का एहतमाम किया गया मेर आफ लूटिन कांसलर नसीम अयूप, कांसलर चौदरी मुहमद अयूप और लॉड मुहमद कुर्बान शरीक हुए मरने वाले फाजियों को खिरादे अकीदत भी पेश किया गया तफसिलात लूटिन से सबसर बुखारी केस रिपोर्ट में लूटिन में जंगे अजीम अवल को सद साल मुकमल होने पर तकरीब का इतमाम किया गया इस जंग में फौजियों के साथ साथ पचास लाग शहरी भी मारे गए थे इस तकरीब में शुरका की बड़ी तदाज शरीक हुई इस मौका पर मेर ओफ लुटन कौंसलर नसीम अयूब, कौंसलर चोधरी महमद अयूब, लौर्ड महमद कुर्बान समेट मुखतलिफ मकातिब फिकर के अफराद ने हजारों की तदाद में शिरकत की लौर्ड महमद कुर्बान का कहना था के पहली जंग अजीम में मारे जाने वाले अफराद बहुत अजीम लोग थे, जिन्हों ने हमारे आज के लिए अपना कल कुर्बान कर दिया आज 11 नमंबर है और पहली जंग अजीम के खात्मे का दिन है, रिमम्रिंस डे का इतमाम किया गया है रूटन में, आज का ये दिन मार्क करता है पहली जंग अजीम के खात्मे का, जहां लाकुम लोगों ने अपने जाने दी, जिन्में तमाम अजाब के लोग शामल थे, तम लाना पेश करके आज की जो फ्री वर्ल्ड है इसका उन्हें प्रोटिक्ट किया तो हम आज सब मिल करके उन तमाम लोगों की जिन्हों ने शारतें दी हैं या अपने जानें दी हैं आजादी के लिए तमाम जंगों में उनको हम याद करने के लिए यहां कटे हुए हैं यह जंग अजीम अवल कि सबसाला तकरिबात मना रहे हैं और यह बहुत आहिमियत की आमले हैं इस मुलक की तारीफ में कि उस वक्त यहां की हमारी स्क्यूर्टी फोर्चीज ने यहां हमारे लिए हमारे मुस्तक्बिल के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया और इस तरह अपने मुलक का दिफा किया आज यहां हम इन लोगों को उन शेहिदों को जिनों ने इस मुलक के लिए कुरबानिया दी हैं उन लोगों को जिनों ने इस मुलक का दिफा किया आज हम उनको ये खराजे तहसे अकीदत पेश करने के लिए यहां कटे हुए हैं तो ये बड़ा सारा लोगों का हजूम यही इस बात की माज़ी करता है कि कौम अपने हीरोस की बहुत कदर करती है और उनको बहुत अभीए देती है जबके मेर कौंसलर नसीम अयूब का कहना था कि पहले जंगे अजीम को सो साल मुकमल होने पर बिटिश सोलजर और दीगर मारे जाने वाले अफराद को खराजे कीदत पेश करते हैं Today we're here outside the Town Hall celebrating, well commemorating the 11th of November, the Remembrance Day, the Armistice that happened a hundred years ago and we commemorate and we salute the soldiers that gave their lives for our today. They sacrificed so much within the two World Wars इस मौका पर शुरका ने भी मरने वाले फोजियों और शेहरीयों को जबदस खराज अकीदत पेश किया कैमरा टीम के साथ सफदर बुखारी 92 न्यूज लूटन बसीद का ब्रेक ब्रेक के बाहर देखते रहिए 92 न्यूज यूके बर्तानिया भर में नभी करीम अलएवाली बसलम की वलादत बासादत की खुशी में महाफिल का इनाकाद किया गया इसी सिल्सले में ब्रिस्टल में रोहानी महफिल मिलाद मुस्तफा का इनाकाद किया गया रिपोर्ट कर एन अमाइनदा 92 न्यूस तन्वीर बुखाल प्रिस्टल के मकामी होटल में मुहमद आबद हुसैन और कमर मलक के जानब से महफिल मिलाद का इhtमाम किया गया इसमें आशकान रिसूल सलललहों की बड़े तादाद ने शिर्कत की नाद खान नभी करिम सलललहों के इस शान में गुलहाय अकिदत पेश किये मिलाद मुस्तफा इसमें ये ऐसा आजीम महीना है जिसमें रिसमें महीने में हर मौमिन अपने दिल से खुशी मनाता है और रिसालत इमाब ऐसे सलललहों की आमद के तथकरे करता है क्योंकि ये तथकरे सिर्फ जमीन पर ने मालिक अरिसूल समय ने खुशी जिसमें अबड़े की आमद की खुशी सिर्फ हमिने में इस महीने में फीयूज बरकात समेंठने की तोफीक अता हर मैं की आमत की खुशियां मनाता है और तकरीबन दो साल पहले इस मोके पे में मदीने पाक में था सरकारए दौालम सुल अलाओ अल्याओ अल्याओं के रोज़ाओ पाक के सामने हमने देखा कि सहरी के वकट उन लोगों ने जिस महबत से अकीदत से प्यार से आकाई दौालम ﷺ की आमन की खुशी मनाई वो एक मिसाली मौका था मेफिल में मौलाना अब्दलजीज रशीदी, मौम्मद अजीज हारूनी, कारी शॉयब ऐहमत, मौम्मद तारिक अजीज समयत मुख्तलिफ अलमाई कराम ने शिर्कत की इस मौकब पर उम्मत मुस्लिमा और पाकिस्तान की सलामती के लिए दौा की गई कैमरा टीम के हमरा तन्वीर बुखारी, 92 नियोज ब्रिस्टल कुवत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इसम मुहम्मद से उजाला कर दे रभी अलवल शरीफ का जैसे ही महीना शरू हुआ है, आशकान मुस्तफा अपनी अपनी बसाद के मताबिक नभी करीम सल्लिल्लाहु अलेहिव आलेहिव सल्म के साथ, उनका मिलाद मुना कर अपने इश्क का इजहार कर रहे हैं मिडल्स ब्रो की मस्जद अलमदीना में ईद मिलाद नभी सल्लिल्लाहु अलेहिव सल्म की मुनास्पत से पुर्वकार महफिल का एहतमाम किया गया जिसमें मकामी किम्यूनिटी की बड़ी तादाद शरीक हुई, तफसिलात हमारे नमाइन दे साहर अली की इस रिपोर्ट में मिडल्स ब्रो की वाटरलू रोड पर वाके मस्जद अलमदीना में ईद मिलाद नभी का इहतमाम किया गया इस मौका पर छोटे बच्चों के दर्मियान नाद खाने के मकाबले भी हुए महफिल मिलाद की मुन्तजमीन और नईमा फर्मान का कहना था कि वह आएंदा भी मुकामी मसाजद में मिलाद की महफिल कराएंगी असलाम अलेकम आज हमारा प्रोग्राम नाद की महफिल ये जो बच्चे कर रहे हैं हमारी जनेशन पकस्तान के अवाम लोगों के लिए असलाम अलेकम वी आर हीर टोडे फो मिलाद और पकिस्तानी ब्रिटिश वोमन सोसाइटी आज हमने सब बच्चों के लिए नाद कॉम्पेटिशन रखा है मिलाद करवाया है और नेक्स्ट भी इंशाला हम करवाएंगे और हम हर किसम के न्यू तरीके से हम एवरी मंथ प्रोग्राम्स रखेंगे आज हमने मेफिले मिनाद रखी है और बच्चों का नाद कॉम्पेटिशन रखा है इसमें हम चाहते हैं कि छोटे छोटे बच्चे जितने भी हैं हमारे वो आएं और नाद खानी करें मेफिल में चंदा भी जमा किया गया जो पाकिस्तान में गरीब अवाम में तक्सीम किया जाएगा मेफिल के आखिर में जीतने वारे नन्ने नात्कानों में इनामात और सर्टिफिकेट भी तक्सीम किये गए खूवत इश्क में हर पस्त से बाला कर दे दोहर में इसम मुहम्मद से उजाला कर दे हुजूर अकरम सल्ल्लाहो अलेह वाली वासल्म की शान में ये मिलाद मनाई जा रही है जबके दूसरी तरफ नन्ने मन्ने आशिकान रसूल ने ये थाबित कर दिया कि वो भी किसी से कम नहीं कैमरा टीम के साथ साहिर अली 92 न्यूज मिडल्स ब्रॉग डबलन में बाबुल इल्म सुसाइटी के जेरे थमाम हजरत इमाम हुसेन रूज रूज अन्हू का इनाकाद किया गया मुक्तलिफ मक्तुबाए फिकर, मजाहिब, बार सिवल सुसाइटी के अफराद शरीक हुए मजीद तफसिलात फैसल मिर्जा केस रिपोर्ट में आरलेंड के दार अल्हकूमत डबलन में बाबुल इल्म सुसाइटी के जेरे थमाम हजरत इमाम हुसेन कान्फरेंस मुनाकिद की जा रही है जिसमें मुल्क भर से मुख्तलिफ मजाहिब से तालोक रखने वाले अफराद को मदोग किया गया है सुसाइटी के रूह रवा अलामा आगा घुलाम हुर्शानेरी ने कान्फरेंस के अगराज मकासिद पर रोशनी डाली आज हमने यौम हुसेन मनाया है यौम हुसेन यी इन्सानियत के दिन इस दिन में हमने कोशेशिये की है कि मैं तुमाम मजाहिब से तौमामा को और जौमा को शौमा को दाबत दियजा आथ के अप täältरो रौग्राम एक इच्छे अंदाज में शर्क्त की, इमाम हुसेन अड़ाइसलाम हम सब के हैं, तमाम इनसानियत के हैं, इमाम हुसेन अड़ाइसलाम ने जो क्याम किया वो उम्मत को बनाने के लिए था, आज का बिसिकली मक्सद ये था कि आज मुक्तलिफ मक्तब फिकर और मसलख के लोगों को इन्वाइट करना, अपनी उनिटी को स्ट्रॉं करना और इमाम हुसेन के मेसेज को इस पर अपनी जिंदगी में उस पे अपे अपल करना. Assalamu alaikum Amali Mirza, basically this event is like for this Day of Hussein and it's to encourage young kids and youth to take part, to learn about Imam Hussein's stand for social justice and like his main message was that to save humanity, not just Muslims and Shia and Sunni is for the whole humanity. आज आम हुसेन है and we're speaking about Imam Hussein and his influence and his message on unity and all this stuff and in Ireland many women as well are very, very into this and it's a very important topic for a lot of people in Ireland so it's very important to learn about. इस मौका पर सिस्टर तारा और ग्राइडी ने भी खिताब किया. उन्होंने हजरत इमाम हुसेन रजियलाहु अन्हों की शान बयान करके उन्हें जबर्दस्थ खराज अकीदत पेश किया. I know that it sounds outrageous and very profound but I really did hear a call from Imam Hussein and I know that you don't make it to Karbala unless you have a personal invitation from him. It's a very spiritual thing, it's the most spiritual thing that's ever happened in my life and it doesn't make sense in the real world. What brings us here today is the love of Imam Hussein. There were different speakers that spoke from different backgrounds. I think the most inspiring story was the lady that walked the Arbaeen and her experience and what a heart-touching story and you know we were just, it's one thing that brings us all together as in humanity and all those good things that Imam Hussein represents. So, Alhamdulillah. First of all, it was a pleasure for me to attend this important meeting and event. What I can say briefly is that the whole world is in dire need to have a role model like Imam Hussein because as we look at the international relations situation we see so much of division, so much of war and distinctions which are bringing so much misery to their world. तक्रीब में आयरलेंड में तायुनात, एरानी सफीर, मसूद, इस्लामी और ब्लांच स्टॉन के कांसलर ने भी खसोसी शर्कत की. देगर मकररें में मिन हाजुल कुरान आयरलेंड के सरबराप पिर गुलाम दस्तगीर, बोहरी फिर्के के ओदेदारान ने भी फजायल इमाम हुसेन रजियलाह और नहों बयान किये. जिस तरीके से बाबुल इलम में सोसाइटी डबलन आयरलेंड में तमाम दुनिया के सामने मुस्लमानों का एक इमिज पेश करने के लिए काम कर रहे हैं, इसकी मिसाल पूरे यूरप में नहीं मिलती. आज का इवेंट बहुत ही अच्छा रहा जिसमें मुस्लिम मक्तुबा इलम के लोगों के साथ साथ मुस्लिम जाहब के लोगों ने आकर इस इवेंट में पार्टिस्पेशन की और अपने हैलात के जहार किया. फैसल मिर्जा, 92 News, डबलन आयरलेंड. ब्रेडफोड में इकबाल डे के मौके पर चैरिटी डिनर का हित्माम किया गया, जिसमें पाकिसानी कम्यूनिटी ने डैम फंड की मद्ड में एक लाग तैंतालिस हजार पॉंट्स जमा कर लिए. मजीद तफिला जान दे वकार बाबर की इस रिपोर्ट में. ब्रेडफोड के मुकामी होटल में अलामा इकबाल डे और डैम फंड के हवाले से चैरिटी डिनर का इहत्माम किया गया, जिसमें मेर्स, कौंसलर्स और पाकिस्तानी कम्यूनिटी की बड़ी तादाद शरीक हुई. इस मौका पर लोगों ने दिल खोल कर अतियाद दिये और चंद हिलमों में एक लाग तेंटालिस हजार पाउंट्स की खतीर रकम इकठी कर ली. शुरका का कहना था कि ओवरसीज कम्यूनिटी ने हमेशा मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया और मुस्तक्बिल में भी वो अपने वतन के लिए हर मुमकिन कुर्बानी देंगे. तरीख हुआ है जी कि जब भी पाकिस्तान में, जब भी पाकिस्तान को हमारी जरूत पड़ी, जो लोग हम फोरण पाकिस्तान में बचते हैं, हमने हमेशा पाकिस्तान की हर बात में लबैक का है, हमने कभी ये नी सोचा कि पाकिस्तान ने हमें क्या दिया है, हम हमेशा ये ही सो के लिए मैं नोंको दिल के गालियों जो मागब बात प्राइब सारे ओवरसीज पाकिस्तानि जो हैं हम यहां पर अकठे हुए हैं सरफ एक मकसद के लिए कि पाकिस्तान में जो पूश पानी जो कमी है उसको दूर किया जाया और डैम्स की जो अम तामीर है उसको कामयाब किया कि 143,000 स्यूपर औरेडी जमा हो चुका हुआ है और यह तो एक हमारी ब्रैटफर्ट की रीत है जिसको आज हमने कॉटीनियू कि अबरे जोच और जजबे के साथ अपने मुल्क के लिए अपने मुल्क के लोगों के लिए हमने यह डैम के लिए पैसे कठे की हैं और ब्रैटफ के लिए और इन्होंने यहां से एक लास 40,000 से ज़्यादा आज रेज किये हैं इस हॉल में तो हमें बहुत ही फकर है और हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं पाकिस्टान कलब का और एपी पीएस ग्रूप का जिन्होंने इतनी महनत करके यह पंक्शन गठा किया लगाया ज दिल खोल कर लोगतिया दे रहे हैं प्राइमेस्ट इमरान हान की प्ली पे और चीफ जस्टिस सप्रीम कोर्ट की प्ली पे आज ओवरसीज पाकिसे ने अपने दिल खोल के इस पर कॉंट्रिब्यूट किया है और आज कि इस इवनिंग एक शाम के अंदर 143,000 पांड रेज की गई जलजला हो सहलाब हो या फिर हो डैम की तामीर महिबे वतन ओवरसीज कम्यूनटी अपनी मिसाल आप रखते हैं कारवाबर मुगल 92 नियोज ब्रेटपोर्ट स्पेन की शहर बारसलोना में यौम-ए-कबाल के हवाले से सेमिनार बनकित किया गया तकरीब के महमाने खुसी मुम्ताज कालिम निगार आमर उस्मान आदिल थे तब सिलाज स्पेन से शाहिद है मत्चाहिद केस रिपोर्ट में बारसलोना में यौम-ए-कबाल के अफकार आज भी उम्मत मुस्लिमा के लिए मशल रह साबित हो सकते हैं शायर मश्रिक ने सियासत और मजभब मैशत और मौशरत गर्ज ये कि जिन्दगी के हर पहलू पर रहनमाई की है बारसलोना में यौम-ए-कबाल के हवाले से एक पुर्मगस तक्रीब का इनिकाद किया गया जिसके वेमाने खुसूसी ममतास कालम निगार, महर तालीम, साबिक M.P.A. आमिर उस्मान आदिल थे जबके बारसलोना की साफी बरादरी और कारबारिय समाजी शक्सियात बड़ी तादात में तक्रीब में मौजूद थी आमिर उस्मान ने अपने खियारात का इजहार करते हुए कहा कि नसल नौ को फिक्र एकबाल से आगाह करने की खातिर हर सता पर काम करने की जरूरत है ताकि हमारे तुलबाव तालबात की फिक्री रहनमाई हो सके अक्बाल उम्मीद का शायर है वो अपनी कश्टे वीरां से माजूस नहीं होता बस जरा सा नम होने का तकादा करता है उन्होंने कहा कि आज उम्मत मुस्लिमा जिस दौराहे पे खड़ी है खुन मुस्लिम की अर्जानी है इराक हो या फलस्तीन शाम हो या कश्मीर मुसल्मा रहा बना कर आगे बढ़ती हैं हमारा अलमिया यह है कि हमने फर्मूदात अक्बाल से मुह मूड लिया है पाकिस्तान जो कि अलिया का फैजान और रब करीम की अमानत है उसे काईदादन के बाद कोई रहनमा नहीं मिला हमारा अक्बाल को अमत मुसल्मा का एक हकीम देखता हूँ और मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान को अक्बाल के अफकार की नजरियात की जतनी जरूरत है शायद इससे पहले कभी नहीं मैं समझता हूँ अगर पाकिस्तान ने अपनी अज़िक डिरेक्शन के उपर जाना ह नए नसल को फिक्र एकबाल से रूश नास करने की जितनी जरूरत आज है शायद इससे पहले कभी भी नहीं और एकबाल को समझने के लिए एकबाल को एज़े मजमून सलीबस में शामल किया जाए हम हमा कुमते पाकिसान से मतलबा करते हैं ये इन्टरनेशन पूरी दुनिया पे महीत है उनकी खुबसूरत शायरी में उन्हों नजवानों को जो महात्ब करते हुए कहा उनको जो उनकी सलाहितों का इजहार किया वो शायद दुनिया के किसी और फल्सवे किसी और कताब में नदर नहीं आता की रोशनी की इकपाल के अफकार की रोशनी में मसायल के हावाले से बात की गई और यəumijn वलादते इकपाल के हावाले से केक भी काटा गया तो मैं समझता हूंिक ये एक बड़ा खोशाइन पैगाम है पाकिस्तानी कम्यूनिटी की तरफ से पाकिस्तान के नाम के हम आज भी समझते हैं कि अकबाल के अफकारात को अपनी कौमी जिंदगी में मशल रा बनाने की जरूरत है तक्रीब में मुफक्कर पाकिस्तान की पैदाश के हवाले से केक भी काटा गया जबके तक्रीब मेजबान चौधरी इंत्यास आकिया ने महमानों का शुक्रिया दा किया आके महमानों के लिये पृत्कल्फ इशाईयी का इहतेमाम था जिसमें पाकिस्तानी कम्यूनिटी की नुमाया शक्सियात ने शिर्कत की तक्रीब से मारूफ समाजी रहनुमा सेद एहमद अली, सेद प्रेस कलब पैरस फ्रांस मिया अमजद, तहरीक इनसाफ फ्रांस के सदर जुल्फकार चिताला समेट मुतदत नुमाया शक्सियात ने खिताब किया अलामा उक्बाल के हवाले से मैं ये कहना चागहाँ कि ऐसी शक्सियत है जो के पूरी दुनिया के लिए ना के पाकिस्तान के लिए एक ऐसी मश्छले रह जो के यूथ के लिए अगर उनकी शायरी पर हम अमल करें तो हमारी जिंदगी में बहुत जयादा बेतरी और तरकी कर सकते हैं। अलाम अकबाल ने वैसे तो हमारी जो कौम है उसमें एक रूप फोंक दी और हमें जो है एक खुदी का पेगाम दिया। अलाम अकबाल ने क्या खुब का है कि खुदी को कर बुलन इतना कि हर तक्दीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे वजा तेरी रजा के रहे। अलाम अकबाल की यौम पेदाश पे मैं पूरी कौम को ये मेसेज देना चाहूंगा कि उनके अफकार उनके नजरिया खुदी को अपनाने की आज जितनी जरूरत है वो कल ना थी क्यूंकि हम उनके बनाए हुए असूलों पर अमल करते हुई पाकिस्तान को आगे ले जा सकत पाकिस्तान प्रेस कलब फ्रास ने जौम अकबाल के होले से आज प्रोग्राम किया और पाकिस्तानी कम्यून ने बहुत बड़ी तदाद में शिर्क्त की علامہ اقبال کا فلسفہ उनकी शायरी उनका करदार सिर्फ पाकिस्तान या बरेस्गीर की हद तक नहीं यूरोप और पूरी इनसानियत के लिए उनका पेगाम और खसूसन जो मजलूम है पिसे हुए तबकात है उनके लिए एक पेगाम है अज है काफी अरसे के बाद पाकिस्तान प्रेस कलब फ्रांस की जानिब से जो ये दिन मनाया गया है इसके लिए मैं इनको मुबारक बात पेशकर हूँगी बहुत अरसे के बाद ये काम इधर हुआ हुआ है और इन्शाला भार साल हुआ करेगा इससे कम्यूनिटी में और जो हमारी नहीं नसल है उसको आगाही मिलेगी इस मौका पर शुरका ने अलामा इकबाल की सालगिरा का केक पी काटा इस तरह के प्रोगाम मुखलिफ सियासी जमातों से तल्लक रखने वाले पाकिस्तानी कम्यूनिटी को एक च्छत तले मुताइद करते हैं जो नहाईती खुशाएंद है राजा अभीब 92 न्यूस पैरस फ्रांस रूसी दार लुकुमत मौसकों में पाकिस्तान कम्यूनिटी रूस के जिरे एतमाम शायर मच्रिक एलामा इकबाल का यौमे वलादत बड़ी धूमधाम से बनाया गया तफसिला चांदे मौसकों से शाहिद गुमन की इस रिपूर्ट में मौसकों में पाकिस्तान कम्यूनिटी रूस के जिरे एतमाम इकबाल डे जोशो जजबे के साथ मनाया गया जिसमें पाकिस्तानी कम्यूनिटी ने भरपूर शिर्कत की सदर पाकिस्तान कम्यूनिटी रूस खलील रह्मान आजर्बाइजान कम्यूनिटी के सदर मौम्मध शाकर और रूसी शायरा लद्मेला ने शुरका से खिताब किया जिन्हों ने अलामा अक्बाल के फलस्फे पर रोशनी डाली जिन्हों ने इनसानियत की फिकर में अपनी शायरी अपने फलस्फे को आगे बढ़ाया और उस फलस्फे की जोर से और उस फलस्फे के अहम मकसद को हमारे बरिसगीर के मुसल्मान नौजवानों को जहनों में पहुंचाया और जिस के नतीजे में आज आज अला ताला ने हमें एक अजीम मुल्क से नवाजा है जिसका नाम है पाकिस्तान मुहबत मुझे उन जवानों से है सितारों पे जो डालते हैं कमंद अलामा अकबाल साब का शेर है और आज हम अलामा अकबाल डे मना रहे हैं मौसको में पाकिस्तान कम्यूटी सब मिलकर यहां पर मरकिजी दफ्तर में कम्यूटी के मरकिजी दफ्तर में अलामा अकबाल डे मना जा रहा है बड़े जोशो खरोश से अखबाल की तालिमात अखबाल का फलस्फा अखबाल की तहरीकात हमारे लिए एक मश्च ले रहा है हम यकिनन इस बात में पर यकीन रखते हैं कि मुल्क में अब खुशाली आ रही है और वो खौब जो अखबाल ने कभी देखा था वो अब उसकी तक्मिल होने वाली है अपने हीडोस को अपने शायर मश्रिक को वो खराज़ तेसीन पेश करने के लिए यहां पर जम्हा है जहां पे हाजिन ने बड़े अच्छे तरीके से रुसाली ब्रेट किया जो दूसरे लुसे मह्मान आये थे कुछ आजबायजान के मह्मान आये थे तकारीर हुई, महमानों ने तक्रीरें की, उसके लावा नगमे पेश किये गए और बड़े अच्छे तरीके से प्रोग्राम को यहां पे अकबाल डे को मनाया गया मेरा यही मेसिज है कि हम सब को अकटे होके पाकिसान के लिए, नए पाकिसान के लिए मेहनत करना चाहिए मौका मिला है कि हम अकबाल डे को सेलिबरेट करें और हमें बहुत अच्छा लग रहा है पाकिस्तानी गुलुकारू नदीम खान, महबूब भटी, अरसलान जुगनू और अल्ला रखा कुरेशी ने अकबाल की शायरी पर मबनी गीत का कर हाजरीन से खुब ताद वसूल की तकरीब के इहतताम पर शुरका के लिए इशाय का भी इहतवाम किया गया था वसीद का ब्रेक ब्रेक के बाहर देखते रहे है नाचिजी नीज यूके बरतान्वी लोग हर साल 35 करोड टन कपड़ा कुड़े में फैंकर जाया कर देते हैं इस्तमाल शुदा कपड़े को करामत बनाने के लिए मशूर समाजी शक्सियत मलेक खबीब ने मोहिम शुरू की है उन्होंने स्कॉटलैन भर में एक प्लॉथ बॉक्स नस्ब किये हमारे नमाएंद शाहिद मीर ने उन से खुसूसी गुफ्तगू की है आपको भी सुनवाते हैं इसमें हमारा जो फंडरीजिंग का मॉडल है हम लोगों से पैसे नहीं मांगते हैं हम लोगों से कपड़े मांगते हैं और कपड़े माशाला जो हमें डुनेट करते हैं लोग वो कपड़े हम बेच कर उन पैसों को यूस करते हैं स्कोटलینڈ के अंदर, हॉस्पिटल्स के अंदर, जो बिमार बचे उनको टॉइस घरा देते, गिफ्ट देते इसके लावा, 200 से ज़्यादा सिरियन बचे जो सिरिया से यहां शिफ्ट हो चुके, उनको भी हम गिफ्ट देते पेखाम मेरा यहा है को यूके के अंदर 350 मिलियन टन्स कपड़े जो लोग बिंज में फैंक Strength prepared जाया हो जाते हैं जिस तरह ये अभी इदर किलमार्रक में माशालाई मस्जिद में आपको नज़र आ रहे है डिरिम इसी तरह और मुख्तलिफ शेरों में ग्लासगों में भी है मदरवल में है एडमरा में भी है तो हम दर्खवास कर रहे हैं खासकर पाकिस्तानी कम्यूटी को जिन के पास अपन कोंट्रिबूशन है और आप रिसाइकलिंग प्रमोट कर रहे हैं और इससे हमें ये वाइदा हो कि हम लोगों से पैसे नहीं मांग रहे हम लोगों से कपड़े मांग रहे हैं मैं ही समझता हूं कि क्योंकि जितने भी पुराने चीजें कपड़े वगरा होते हैं अगर इस क्लोज बैंक में फेकेंगे तो कि माजिक समाइल मैं जानता हूं अभीब साब को बड़े अच्छी तरह बड़े अच्छे इंसान हैं और बड़ी चारिटी करते हैं तो मुझे यह नमबर नोट कर लें 429 2255 और दूसरे माजिक समाइल को आप यह चारिटी बैंक में कपड़े डाले ताकि यह लोग गरीबों से गरीबों की हल्प कर सकें और उनको रॉच्टेल में बॉक्सिंग क्लब की इफताही तकरीब का इनाकाद किया गया तकरीब में मेर रॉच् अपुसरे मेर रॉच्डेल कांसलर महमध जमान के इलावा और लॉच्टेल कांसलर आसं आप रॉच्Ab के इलावा नुजवानों ने बड़ी तादाद में शिरकत की 92 News से गुफटगू करते हुए मेर रोच डिल कांसलर मुहमद जमान और दूसरे कांसलर्स ने बाक्सिंग कलब खुलने पर खुशी का इजहार किया लें और अपने अपनी सेथ का भी ह्यार करें और अपने आपको डिस्टिप्लन से खाएं और मैं अमीद करता हूं कि हमारे जो जितने नोजवान है वह इसमें आएंगे इसा लेंगे मेंबर्शिप लेंगे और इसे आगे बढ़ाएंगे और यह मेरे लिए बड़ी खुशी की बास है कि यह मारे वाड में है और इसमें हमारे अपनी कम्यूनेटी के नौज़वानों को यहां आने में और एक साथ मिल के काम करने में मदद मिली गाएंगे ऑसी एक्टिपेटी खुर्स या आ हो पर लिए व्युक्ः ज की बड़ी जरूरत थि क्रूंकि हमारे बहुत से ड्रग्ज में और दूसरी बेर Daarby का श्कार है, उनको इसी ऐक्टिविक्टी चाहिए थी जहाँ पर आएं अब आएंि इसपेशली स्पोर्स के साथ इंगेज किया जाएं वारी कम्यूनिटी के लिए बहुत अची खबर है क्योंके आज जो है वो यहां पे बॉक्सिंग जिम खुला है और स्पेशली जो यंग्स्टर है इस लाके के लिए तो मैं समझता हूं कि सबसे द्यादा है खुशी की खबर अच्वा पारी के लिए अच भुबत दो यहां वी किसे अची जीजे खुबत अचिड़ की तो में आप पीजिजू याज़ कर लुचर जो रख यो अच्छ अची वड़िफ पे टलीज़ काम के लिए कूप प्सेशली के लिए अचर्चश जोसिए ले एना कि लान सुच्टी बॉक्सिन कलब के मालिक बिली दी किट का कहना था कि कलब खुलने का मकसद नो जवानों को स्ट्रीट क्राइम से हटा कर कलब मेलाना है राजडेल के बॉक्सिन कलब में हर उमर के अफराद मिंबर्शिप ले सकते हैं खेलों के सरगर्मियां अमारी नौजवान नसल के लिए बेहद जरूरी है और इस तरह के सेंटर्स इसमें कलीदी करदार अदा करते हैं कैमरा टीम के साथ राजड वाजड नाइटी टू न्यूज राजडल बरतानिया बेलारूस में सज़ा खुबसूरत नन्ने बच्चों का फेशन चो रंग बरंगे दिल कश्मल बुसाथ जेवे तन किये नन्ने बच्चों ने रैम पर जल्वे बिखेरे और शायकीन से खुब दाद वसूल की आप भी देखिए अप्तर के लिए इतना ही देखते रहिए आचिटी न्यूस यूके झाल